चलो बच्चों, तो मैं आज आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन navodaya vidyalaya एडमिशन के लिए 6 स्टैंडर्ड के लिए कैसे भरना है वो बताऊंगा। ये वीडियो ध्यान से देखिएगा और बड़ी आसानी से आप भर पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वीडियो स्टार्टिंग से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। और बहुत सारे दूसरे वीडियोस भी हैं नवोदय के बारे में, नवोदय में पढ़ने से क्या फ़ायदे होते हैं, इसकी eligibility, ये एग्ज़ाम कौन दे सकते हैं वगैरह। तो अवश्य यूट्यूब चैनल ENGLISH WITH NAIR को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर करिए ताकि बाकी बच्चे भी इसको देख पाए और ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म भरे। आइए बच्चों, चलो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आप लोग navodaya dot gov dot in ये वेबसाइट खोलेंगे, W W dot navodaya dot gov dot in. तो उसमें ऊपर ही सबसे पहले फ्रंट पेज पे ये दिखाई देगा आपको, यहाँ रेड कलर का आप देख सकते हैं लिंक, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो 6 स्टैंडर्ड के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएंगे। Click here to submit online application form for class 6 jawahar navodaya vidyalaya selection test 2021। इस पे आपको क्लिक करना है, राइट। इस पे क्लिक करते ही click here to apply online ऐसे एक आपको पेज दिखेगा, इस पे क्लिक कीजिएगा, क्लिक ऑन दिस, इस पे क्लिक कीजिए। ये आपको रिडायरेक्ट करेगा एक वेबसाइट पे, C B S E I T M S dot I N oblique N V S R E G N oblique index dot A S P X. तो ये वेबसाइट हाइपरलिंक जो हम लोग ने, अ, प्रीवियस वीडियो में भी दे चुके हैं, डायरेक्ट भी आप खोल सकते हैं, लेकिन यहाँ से नवोदय से official वेबसाइट से भी आप जा सकते हैं। तो ये आपको एक पेज खुलेगा जो कि सी बी एस ई के वेबसाइट के हाइपरलिंक है। इससे क्या होगा कि इस पेज में आपको यहाँ पे जाना है, राइट। ये सब आपके काम की चीज़ नहीं है, डोंट गो एनीवेयर हियर, यहाँ पे कुछ नहीं करना है आपको। लेफ्ट साइड ही देखिएगा, लेफ्ट साइड में ये तीन चीज़ ही आपका काम का है। कैंडिडेट कॉर्नर, या पढ़ सकते हैं आप कैंडिडेट कॉर्नर। सबसे पहले तो ये है click here to view prospectus. जो अगर आप नवोदय के बारे में बिल्कुल नहीं जानते हैं तो यहाँ क्लिक कीजिए और जानिए नवोदय क्या है और किस प्रकार एप्लीकेशन होता है, क्या क्या इसके जो कैटेगरी है जिस रिजर्वेशन के, उनके किस criteria में एडमिशन लिया जाता है, eligibility आपकी लायकता, योग्यता, तो whether you are eligible और नॉट, आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल है कि नहीं, आप एज लिमिट में आते हैं कि नहीं। तो यहाँ प्रोस्पेक्टस में आपको सब डिटेल्स मिल जाएंगे, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, that will be better, वो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, एक बार इसको पढ़ लीजिए। तो इसको क्लिक करने से पीडीएफ में आपको डाउनलोड हो जाएगा प्रोस्पेक्टस। तो उसको पढ़ने के बाद ही आपको ये फॉर्म खोलना है। तो यहाँ पे जो सेकंड जो है ये यहाँ पे आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा, online application. Click here to class 6 registration, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। तो सबसे पहले ये क्लिक करके प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर दीजिए और उसको पढ़ लीजिए, राइट। एक आध दो घंटे के बाद तो पूरा जाने के बाद एक कागज़ में नोट कर लीजिए जो आपके काम की चीज़ है, whether you are eligible और नॉट, कि आप इसके लिए योग्यता है कि नहीं आपके पास। जब सब criteria में आ जाते हैं और आप समझते हैं कि आप इसके लिए भर सकते हो तो इसको क्लिक कीजिए। ये जो है आपको रिडायरेक्ट करेगा डायरेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म की तरफ। उससे पहले एक बार इन लोग ऐसे पूछेंगे, have you read the prospectus? तो ऑब्वियसली आप एक घंटे के बाद कर रहे हो तो आपने पढ़ लिया हो, तो यहाँ पे टिक कर दीजिए, एक राइट टिक, और प्रोसीड पे क्लिक कीजिए। और अगर आपने डायरेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म खोला है तो वापस जाके भी आप डाउनलोड कर सकते हैं प्रोस्पेक्टस। प्रोस्पेक्टस पढ़ने के बाद करने से आप गलती नहीं कर सकते हैं, उससे आप बच जाओगे। कोई भी एरर आपके एप्लीकेशन फॉर्म में नहीं हो, ये आपको देखना है, क्योंकि एक ही बार आप सबमिट कर पाओगे। तो यहाँ पे आप टिक कर दीजिए और प्रोसीड। ये आपके, अ, प्रोस्पेक्टस का एक आइडिया बता रहे हैं हम कि अगर आपने क्लिक टू प्रोस्पेक्टस किया होता तो इस प्रकार के प्रोस्पेक्टस खुलता है, ठीक है। तो ये इसको पढ़ लीजिए आप, मैं यहाँ डिटेल पे आपको नहीं दिखा रहा हूँ। वो पढ़ने के बाद आप टिक मार के प्रोसीड करने के बाद ये एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा। So this is the main application form, online application form for admission to class 6 2021.
अब यहाँ पे देखिएगा आपको तीन, अ, चीज़ जरूरत होगी, एक कैंडिडेट सिग्नेचर, एक पेरेंट्स सिग्नेचर और कैंडिडेट्स फोटोग्राफ। तो दो लोग का साइन है, एक तो कैंडिडेट यानी जो बच्चा है और उनके पेरेंट्स, कि दोनों के साइन जो है आपके कागज़ में एक ब्लैंक पेपर में करके उसको कट कर लेना है और उसका साइज़ प्रॉपर्टीज़ में जाकर उसका साइज़ देखना है। और जो साइज़ है यहाँ पे लिखा हुआ है, size of images should be between 10 to 100 K B for photo and signature. तो आपको उस जो एक ब्लैंक पेपर में आपको साइन करना है और उसको कट कर लेना है। और कट करने के बाद यानी कंप्यूटर से ही आपको कट करके छोटा साइज में एक बॉक्स में ले लेना है इसको और एग्जैक्टली उसके प्रॉपर्टीज़ में जाके देख लेना है कितना उसका साइज़ है। और नहीं है तो आप फोटो व्यूअर, विंडोज़ फोटो व्यूअर वगैरह में जाके एडिट करके छोटे कर सकते हैं। कहीं ऐप भी है जिसे आप छोटे कर सकते हैं। तो देख लीजिए आप उसको साइज़ को और छोटा कर दीजिए। आई मीन उसके जो साइज़ ऑफ इमेज और साइज़ ऑफ सिग्नेचर, ये दोनों को आपको छोटा कर लेना है और इस criteria में आना चाहिए। तो इसको सेव करके रख दीजिए, ठीक है। दो सिग्नेचर कैंडिडेट्स और पेरेंट्स के और फोटोग्राफ, फोटोग्राफ भी सॉफ्ट कॉपी, राइट। और उसके साइज़ देख लीजिए, नहीं है तो आप विंडोज़ फोटो व्यूअर वगैरह में जाके उसको रिसाइज कीजिए। Okay, make it less than fifty percentage and see the property. और वापस प्रॉपर्टी देख लीजिए उसका साइज़ कितना हो गया है, उसमें आपको साइज़ uh, बताएंगे के बी में। It should not be MB but it should be KB and that also between this one, वरना बीच में ही आपका वो होगा नहीं और आप निराश हो जाओगे। तो पहले ही करके रख दीजिए। तीन चीज़, फोटोग्राफ के साइज़ सॉफ्ट कॉपी के देख लीजिए और नहीं तो रिसाइज करके उसको छोटा कर दीजिए उसके जो केबी को, राइट, डिक्रीज द केबी। और candidate signature and parent signature उसको ब्लैंक पेपर पे करके उसका साइज़ भी देख लीजिए। जब एग्जैक्टली इस साइज़ में हो गए फिर ही आपको आगे बढ़ना है। अच्छा, और एक चीज़ है जो आप देखेंगे यहाँ, fourth one, certificate sign by parent and candidate. तो एक सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करना है। यहाँ क्लिक करने से, क्लिक here to download, यहाँ क्लिक करने से आपको वो सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा।
आगे बताएंगे आपको कैसे वो सर्टिफिकेट, और वो सर्टिफिकेट भी आपको बॉल पेन से, ठीक है, ब्लू बॉल पेन से भर देना है उसको। और पूरा कंप्लीट होने के बाद नीचे आपको साइन आएंगे, पेरेंट एंड कैंडिडेट, प्रिंसिपल के साइन नहीं है, माइंड वेल, उसमें प्रिंसिपल के साइन नहीं है, इससे आपको स्कूल में जाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप घर से ही उसको अपलोड कर सकते हैं। तो पेरेंट एंड कैंडिडेट के ही साइन है उस सर्टिफिकेट में, राइट। तो वो सर्टिफिकेट पूरा फिल कर देना है और नीचे पेरेंट और कैंडिडेट साइन करेंगे, ओरिजिनल साइन, और उसमें अपलोड नहीं करने का है, उसमें तो साइन ही करना है आपको। और पूरा सर्टिफिकेट आप बाद में अपलोड करेंगे जो इस फॉर्म में नीचे दिया होगा। तो इसको भी जो फोर्थ है certificate sign by parent and candidate, इसको भी आपको तैयार करके रखना है। तो ये जब होने के बाद आपको यहाँ क्लिक किया टू डाउनलोड करना है और वो सर्टिफिकेट डाउनलोड कर दीजिए, उसको प्रिंट कीजिए, माइंड वेल सुन लीजिए अच्छी तरह, उसको प्रिंट करना है। प्रिंट करने के बाद उसको हाथ से भरना है, hand written not type, you can पूरा उसको हाथ से लिखिएगा बॉल पेन से, जो भी डिटेल्स है वो आगे आपको बताएंगे कैसे भरना है उसको। तो पूरा होने के बाद नीचे साइन होगा पेरेंट एंड कैंडिडेट, बच्चे का और उसके पिताजी का, दोनों का साइन होने के बाद वापस उसको क्लिक कर लेना है, ठीक है, मोबाइल से उसको फ़ोटो ले लेना है और उसका साइज प्रॉपर्टी में जाके देख लीजिए कंप्यूटर में, ठीक है, वो भी देखिएगा ज़्यादा एमबी वगैरह नहीं हो, उसके अंदर ही आ जाए, देख लीजिए। और अगर ज़्यादा साइज है एमबी वगैरह में तो उसको रिसाइज कर दीजिए, आई मीन उसके केबी में बना दीजिए और फिर रख दीजिए। तो चार चीज़ आपको रखना है पहले से, ठीक है, दो साइन, एक फोटोग्राफ और ये सर्टिफिकेट। इसकी सॉफ्ट कॉपी आपके कंप्यूटर में रख दीजिए एक फोल्डर बना के, राइट। फिर पाथ से आपको लेना पड़ेगा इस फॉर्म के अंदर ही। इतना चीज़ आपको करने के बाद आगे बढ़ा बताते हैं आपको कैसे बनना है। अभी ये फॉर्म में कैसे है, ठीक है, तो ये देखिएगा मैंने बता दिया यहाँ पे क्लिक here to download, इसको थोड़ा बड़ा साइज करके दिखाया ताकि आपको पता चले के बी साइज कितना है। तो सो you can see here कि क्या क्या चीज़ है, तो चार चीज़ ये करके रखना है आपको, ठीक है। तो डाउनलोड करके ये सर्टिफिकेट मिल जाएगा और उसके अंदर पूरा डिटेल्स भर दीजिएगा।
ये सर्टिफिकेट, तो फॉर्म भरने से पहले मैं आपको सर्टिफिकेट के बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि इसको पहले कर लेना आपको। इसमें आपका बच्चे का अगर कैंडिडेट आपको दिए वीडियो देख रहे हैं तो आपके फ़ोटो लगाना है, passport size of the candidate बच्चे का लगाना है यहाँ, और इसमें कहीं जगह साइन करना है या प्रिंसिपल के काउंटर साइन वगैरह कुछ नहीं है, तो आप घर से भी इसको अपलोड कर सकती है सर्टिफिकेट को। तो कोरोना की वजह से स्कूल में जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ लास्ट डेट दिया है, अगर वेबसाइट देखते ही ये W W dot navodaya dot gov dot in, अगर लास्ट डेट एक्सटेंड वगैरह हुआ है, अगर आप वीडियो 15 दिसंबर के बाद देख रहे हैं तो एक बार वेबसाइट देख लीजिए, और एक्सटेंड हुआ है तो वापस आप फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि पहले थर्टी नवंबर था, उसके बाद फिफ्टीन दिसंबर एक्सटेंड किया है। बट कोशिश कीजिएगा अगर वीडियो आप फिफ्टीन दिसंबर से पहले देख रहे हो तो आज ही भरिए। अब मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूँ वरना वीडियो लंबा हो जाएगी। तो इसमें देखिएगा कि फर्स्ट वन है जो ब्रैकेट में दिया है नेम ऑफ स्टूडेंट, यानी यहाँ आपको कैपिटल में बच्चे का नाम लिखना है, ठीक है। सेकंड में name of school, name of school, तो अभी जो बच्चा पढ़ रहा है फिफ्थ में उस स्कूल का नाम लिखना है। ये सब कैपिटल में लिखिएगा विद बॉल पेन, राइट, या फोटो चिपका देने। नेम ऑफ कैंडिडेट्स नहीं ब्लॉक लेटर्स, तो यहाँ भी कैपिटल में, ब्लॉक लेटर्स नहीं कैपिटल में बच्चे का नाम, फादर्स नेम, मदर्स नेम, पिताजी के नाम, माता जी के नाम, mother's name, name of the guardian and relationship if any, ये इसलिए कि अगर पेरेंट्स वगैरह नहीं हैं और मामा या उनके चाचा वगैरह ख्याल रख रहे हैं तो उनका नाम यहाँ लिख सकते हो, ब्रैकेट में लिख सकते हैं, मैटरनल अंकल मामा के लिए या पैटर्नल अंकल चाचा वगैरह के लिए, या आंट अंकल, ठीक है, ब्रैकेट में लिख दीजिए। Name of the guardian and relationship if any, तो इनका लिखना है, ये ऑप्शनल है, अगर इफ़ एनी, अगर पेरेंट्स नहीं है तो ही भरना है, इसको खाली आप छोड़ सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ डी डी अगर सेवन्थ है, ठीक है, सेवन्थ जुलाई, तो आपको ज़ीरो सेवन ज़ीरो सेवन ऐसे लिखना है, तो दो डिजिट में लिखना है, ठीक है, आगे मत लिखिएगा, थर्ड वगैरह है तो दो डिजिट है, ट्वेंटी फोर्थ तो टू फोर लिख सकते हैं, एक डिजिट के तो आगे ज़ीरो करके लिखिएगा। मंथ में भी ऐसे दिसंबर है वन टू, और अगर फरवरी वगैरह है तो ज़ीरो टू, ईयर तो आप जानते हैं, ठीक है, टू थाउजेंड टेन तो टू ज़ीरो वन ज़ीरो, इस प्रकार आपको फिल करना है। इन वर्ड्स इसमें शब्दों में लिखना है। तो बाकी सब तो आप कर लोगे, ठीक है। ये देखिएगा कैटेगरी जो जनरल, इसमें आप खास देखिएगा कि अगर आप एक कैटेगरी में आ रहे हो, आपके पास सर्टिफिकेट है वैलिड तो ही करिएगा, वरना आप ऐसे ही इसको नहीं टिक कर सकते हैं। तो you should have certificate for that, right. ये जेंडर है और ये सब तो आप पढ़ सकते हैं आराम से।
हैंडीकैप वगैरह भी जो है शारीरिक विकलांगता वगैरह, तो इसमें करना है। इसमें भी फोर्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए, उससे नीचे है you are not valid for that, आप इसके नहीं है। आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, शरीर में कोई भी निशानी है उसको यहाँ लिखना है। प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस, ये आपके खास ज़रूरी है कि जहाँ पे आपको संपर्क कर पाए, घर का, स्कूल का नहीं। प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस, घर का mobile number, email, mobile number भी रजिस्टर्ड नंबर आपको याद रखना है। नेशनलिटी इंडियन और रिलीजन जो भी है, हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन वगैरह। तो इस प्रकार आपको ये जो सर्टिफिकेट है जो डाउनलोड होगा उसको करके रखना है। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, इसमें देखिएगा खास करके आप जो मीडियम लिखेंगे उसी का पत्र आप, प्रश्न पत्र आपको मिलेगा, राइट। क्वेश्चन पेपर उसी का मिलेगा। तो अगर इंग्लिश लिखते हैं तो आपको इंग्लिश का एग्ज़ाम के दौरान दौरान आपको मिल जाए। अगर आप Gujarati लिखते हो, अगर आप मराठी लिखते हो, अगर आप मलयालम लिखते हो, Telegu लिखते हो, जो भी मीडियम ऑफ एग्ज़ाम लिखते हो उसका क्वेश्चन पेपर आपको एग्ज़ाम में मिलता है। तो ये खास करके यहाँ लिखा है आफ्टर the constant prospectus पढ़ लीजिए। तो प्रोस्पेक्टस में क्लियर लिखा हुआ है कि जिस मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन आप लिखोगे उसका प्रश्न पत्र आपको एग्जाम मिलेगा। सो it's not unnecessary कि आप इंग्लिश और हिंदी में ही हो, आपको रीजनल लैंग्वेज में भी ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, लेकिन यहाँ आपको वो मीडियम लिखना पड़ेगा। इसमें खास करके मिस्टेक करते हैं बच्चे भरने के टाइम, तो बता देते हैं इसको आपको इस प्रकार भरना है कॉलम वाइज, राइट। और ये डिटेल्स आपको फॉर्म के अंदर, अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो होगा उसमें भी भरना होगा। ये मैं आपको बता रहा हूँ, आपको सर्टिफिकेट है जो आपको प्रिंट निकाल के भरना है, लेकिन इसको प्रिंट निकाल के भरने के बाद बाजू में रखिएगा और यही से सेम चीज़ होगा जो आपको ऑनलाइन में भी भरना होगा, राइट, जो फॉर्म में। तो इसलिए इसमें मिस्टेक मत कीजिए वरना उसमें मिस्टेक करोगे आप। ये कैसे भरना है तो देखिएगा ये कॉलम वाइज भरना है, यानी ये जो डिटेल्स है वो क्लास थर्ड के लिए, या क्लास फोर्थ के लिए, या क्लास फिफ्थ के लिए। जैसे यहाँ name of the school study third, fourth and fifth standard and village place, तो यहाँ स्कूल का नाम लिखना है। अगर थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ एक ही स्कूल में पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो एक ही रहेगा। अगर अलग अलग स्कूल में पढ़ा है तो यहाँ थर्ड स्टैंडर्ड कहाँ पढ़ा है वहाँ का, यहाँ फोर्थ स्टैंडर्ड कहाँ पढ़ा है वो स्कूल का नाम, यहाँ फिफ्थ स्टैंडर्ड। अगर थर्ड फोर्थ एक ही स्कूल में पढ़ा है और फिफ्थ अलग स्कूल में पढ़ा है तो वहाँ फिफ्थ चेंज हो जाएगा। तो ये तीनों क्लास कहाँ पढ़े है उसके बारे में लिखना है। स्कूल लोकेशन रूरल या अर्बन, तो स्कूल कहाँ है, आप रहते कहाँ नहीं वो नहीं है, स्कूल कहाँ है। कभी कभी आप सिटी में रहते हो और स्कूल गांव में हो तो गांव का रूरल, ग्रामीण, यहाँ पे रूरल लिखना है। और आप ग्रामीण में रहते हो लेकिन स्कूल आपके सिटी में है तो यहाँ अर्बन लिखना है आपको, शहरी, राइट। तो क्लास थर्ड कहाँ था, यानी ये स्कूल कहाँ था। सपोज एक ही स्कूल यहाँ लिखे आपने तो यहाँ तीनों का एक ही रहेगा, लेकिन यहाँ एक स्कूल लिखे है जो कि सिटी में है तो यहाँ अर्बन नंबर होगा, और ये फिफ्थ स्टैंडर्ड आप गांव में पढ़ रहे हो तो यहाँ रूरल हो जाएगा। तो ये जो कॉलम है ये सॉरी ये रो जो है वो आप इस प्रकार देख के पढ़ोगे। थर्ड स्टैंडर्ड कहाँ पढ़े उस स्कूल के विस्तार लिखना आपको, ठीक है। ग्रामीण या शहरी, ग्रामीण है तो रूरल और शहरी है तो अर्बन। फोर्थ फोर्थ स्टैंडर्ड कहाँ पढ़े, ये स्कूल है, ये स्कूल कहाँ पे होता है, यहाँ पे जो स्कूल लिखा है फिफ्थ स्टैंडर्ड का, उस स्कूल कहाँ पे है उसका लिखोगे आप। तो इस प्रकार आप month and year of joining, third standard कब ज्वाइन हुआ है, तो ये आप अगर नहीं पता है तो आप स्कूल पे फ़ोन करके पूछ सकते हैं। Month and year of joining, month और ईयर ही लिखना है, डेट नहीं लिखने की जरूरत है। तो आपको भी आइडिया हो तो लिख सकते हैं आराम से। जैसे जून, राइट, तो जून में अगर या जुलाई में आपने एडमिशन लिया था स्टैंडर्ड में, स्कूल खुला हुआ है तो वो लिख सकते हैं आप। जैसे मैं एग्जांपल के लिए बता देता हूँ आपको कि यहाँ जून 2018, राइट, तो यहाँ फर्स्ट स्टैंडर्ड क्या हो जाएगा, सपोज जून या वापस स्कूल जून में ही खुल रहा है तो जून 2019 और ये हो जाएगा जून 2020, थर्ड फोर्थ फिफ्थ, राइट। कंटिन्यूटी में बच्चा पढ़ा होना चाहिए, ब्रेक नहीं होना चाहिए, फेल नहीं होना चाहिए कोई भी क्लास में, थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ। तो ये हो गया जून या जुलाई। सपोज अगस्त में स्कूल खुल रहा है या अगस्त से पढ़ाई हुआ तो अगस्त 2018, यहाँ पे जुलाई है तो जुलाई 2019 और जुलाई 2020 फिफ्थ में पढ़ रहा है। ये ज्वाइन हुआ, ये पासिंग, इसलिए मतलब इस प्रकार भरिएगा। तो जैसे यह month and year of passing, हाँ ज्वाइनिंग क्या हो गया, जून 2018, तो यहाँ होगा जैसे मार्च में एग्ज़ाम पूरा हुआ, मार्च में पास आउट हो गया तो मार्च 2019, राइट। इस प्रकार यहाँ सपोज जुलाई, जुलाई 2000, अब यहाँ जो 19 में पास हो गया तो यहाँ ऑब्वियसली एडमिशन वही होगा, वही साल होगा, तो यहाँ 19 होगा, ठीक है। और ये 20, ये 20 और यहाँ ब्लैंक छोड़ दीजिए क्योंकि अभी पढ़ रहा है बच्चा फिफ्थ में, जो फिफ्थ में पढ़ रहा है वो ये एलिजिबल है, तो अभी बच्चा फिफ्थ में पढ़ रहा है तो इसको ब्लैंक छोड़ दीजिए। तो ये हो जाएगा आपको 18 19 19 20 20 ब्लैंक ईयर की बात कर रहे हैं। और मंथ जो है स्कूल का रीओपनिंग का मंथ आप लिख सकते हैं। कुछ भी कन्फ्यूजन आप स्कूल में फ़ोन करके पूछ लीजिए, अलग अलग स्कूल में अलग अलग होगा, हो सकता है। यहाँ पे जो है जैसे मैं जुलाई का ले लेता एग्जांपल, तो जुलाई 2018, मार्च 2019, जुलाई 2019, मार्च 2020, जुलाई 2020 ब्लैंक, राइट। तो इस प्रकार आप भर दीजिए। Month and year of passing, तो कंटिन्यूटी भी होना चाहिए बच्चा, बीच में गैप नहीं होना चाहिए, ना ही फेल होना चाहिए।
तो थर्ड स्टैंडर्ड के जो एडमिशन के ईयर एंड मंथ, मंथ और ईयर ही लिखना है, और थर्ड स्टैंडर्ड के पासिंग ईयर, मंथ एंड ईयर। यहाँ पे फोर्थ स्टैंडर्ड के, राइट, फोर्थ स्टैंडर्ड के एडमिशन और पास आउट ईयर, फिफ्थ स्टैंडर्ड के एडमिशन और पास आउट ईयर ब्लैंक रहेगा। तो यहाँ पे मिस्टेक ज़्यादातर करते बच्चे फॉर्म फिल करने, इसको ख्याल रखिए। और name of the block, name of the district and name of the state, ये भी देखिएगा। इस स्कूल जो है उसका ब्लॉक लिखना है, उनका उसका डिस्ट्रिक्ट लिखना है और स्टेट लिखना है। ये जो स्कूल जो आपने लिखा है फोर्थ स्टैंडर्ड कहाँ पढ़ रहा है उसका, ये आपका डिस्ट्रिक्ट आप जो रह रहे हैं वो नहीं, तो हो सकता है डिस्टेंस ज़्यादा हो, हो सकता है, तो वो आपका स्कूल के डिस्ट्रिक्ट, आपके स्कूल के ब्लॉक और स्कूल के स्टेट, ये जो फोर्थ स्टैंडर्ड जो पढ़ा है उसके तालुका, ब्लॉक, जिला और राज्य। ये फिफ्थ स्टैंडर्ड जो स्कूल लिखा आपने यहाँ पे कहाँ पढ़ा है फिफ्थ, उसके ही बारे में यहाँ लिखना है। तो ये जो तीन चीज़ है, ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट एंड स्टेट, वो कंसर्न्ड क्लास कौन से स्कूल में पढ़ा है उस स्कूल के बारे में होगा। तो ये थर्ड स्टैंडर्ड के स्कूल के बारे में, ये फोर्थ स्टैंडर्ड के स्कूल के बारे में और यहाँ फिफ्थ स्टैंडर्ड के स्कूल के बारे में। ये सिर्फ ब्लैंक रहेगा, यहाँ तो आपको फिल करना है, राइट। तो स्कूल कहाँ पढ़ रहा है फिफ्थ स्टैंडर्ड। अगर ये तीनों एक ही स्कूल में पढ़ा हुआ है बच्चा तो ये तीनों सेम रहेगा, तीनों सभी रोज, ठीक है। अगर ये दो स्कूल एक है और ये अलग स्कूल है तो इस स्कूल के बारे में लिखिए यहाँ। अगर तीनों अलग स्कूल में पढ़ा हुआ है थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, तो तीनों यहाँ चेंज हो सकते हैं। अगर तीनों लेकिन एक ही हाँ, स्कूल अलग है लेकिन एक ही ब्लॉक में है तो आप एक लिख सकते हैं, राइट, एक ही डिस्ट्रिक्ट में, उस प्रकार आपको लिखना है। सो दिस शुड बी करेक्ट। या ये देखिएगा, ये जो टेबल है इसमें ज़्यादातर मिस्टेक करते हैं तो मैंने बता दिया, अभी पूरा नहीं बता रहा हूँ, नीचे आप देख सकते हैं पूरा लिखा हुआ है कि ये जो मेन माना जाएगा, राइट, कि अगर कुछ भी गलत हुआ, कभी भी पता चला कि गलत इन्फॉर्मेशन रहा तो कभी भी बच्चा रिजेक्ट हो सकता है। तो देखिएगा आप राइट हो, सिर्फ कोटा के लिए, रूरल या अर्बन के लिए आप गलत मत भरिएगा, उसको अटैच करना पड़ता है, वो उसके सर्टिफिकेट होना चाहिए, और नहीं है तो उसका एडमिशन कभी भी रिजेक्ट हो सकता है, राइट। तो अगर एक दिन भी बच्चा एक अलग स्कूल में पढ़ा हुआ है अर्बन में और बाकी दोनों रूरल है तो बच्चा अर्बन में गिना जाता है, राइट। तो अर्बन और रूरल स्कूल के ऊपर डिपेंड रहता है और इसलिए स्कूल का नाम और जानिए स्कूल कहाँ पे है उसको अच्छी तरह भरिएगा। नीचे आपको पेरेंट्स साइन और कैंडिडेट साइन होगा, वहाँ पे आप ओरिजिनल साइन करना है, वहाँ पे अपलोड कुछ नहीं करना है, ओरिजिनल साइन करना है। ये पूरे हो जाने के बाद उसको क्लिक करके कंप्यूटर ले लेना है। तो ये आपका, ये दोनों पेज मैंने आपको दिखाया, ये सर्टिफिकेट है जो डाउनलोड होगा।
तो एक बार सर्टिफिकेट आपका डाउनलोड हो गया है, उसको आपने फिल कर दिया है और आपने कंप्यूटर में सेव करके रख दिया है। उसके बाद आप फॉर्म में ये सब डिटेल्स भरेंगे जो मैं बता रहा हूँ। अब देखिएगा इसमें दो तीन मुद्दे हैं, जैसे कि पर्सनल डिटेल्स, कम्युनिकेशन डिटेल्स और प्रीवियस स्कूल डिटेल्स, ऐसे इंफॉर्मेशन है जो भरना है। तो आपने अगर एक बार सर्टिफिकेट में सब इंफॉर्मेशन करेक्ट फिल कर दिए हैं तो आराम से आप इसको भी करेक्ट फिल करेंगे। और देखिएगा कि सर्टिफिकेट में जो फिल किए वही इसमें हो। तो स्टेट है, select the state in which candidate studying in class fifth. Fifth कौन से स्टेट में पढ़ रहा है। तो देखिए ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन जो है वो स्कूल के बारे में है, तो स्कूल के बारे में ही लिखना है, ना कि आप कहाँ रह रहे हो। तो यहाँ क्लास फिफ्थ में जो पढ़ रहे हैं उसका स्टेट, उसका डिस्ट्रिक्ट, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट में भी स्टडिंग फिफ्थ स्टैंडर्ड। तो ये इन्फॉर्मेशन सब उसमें जो बताया उसी प्रकार होगा, तो मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। ब्लॉक वापस फिफ्थ में जो पढ़ रहा है वो ब्लॉक, स्कूल का नाम पूरा, नेम ऑफ द कैंडिडेट पूरा कैपिटल में लिखना है। मोबाइल नंबर जो आप रजिस्टर करना चाहते हैं उसको नोट करके रखिएगा। डेट ऑफ बर्थ आप लिख सकते हो अगर इसमें सेलेक्ट करने में टाइम लग रहा है। एंट्री ईमेल आईडी जिससे आपको इन्फॉर्मेशन मिलते रहेगा, तो वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए। नेशनलिटी, मदर्स नेम, गार्डियंस, ठीक है, ये सब गार्डियन का अगर आपके जो जिसके पेरेंट्स नहीं हैं उनके लिए है तो ये एक ऑप्शनल है, यानी ये कंपल्सरी सबको नहीं फिल करना है। जिसके पेरेंट्स नहीं है बच्चे के और उनके चाचा मामा ख्याल रख रहे हैं तो उनका नाम लिखना है। और यहाँ उनका रिलेशनशिप, चाचा है तो पैटर्नल अंकल, मामा है तो मैटरनल अंकल, उस प्रकार, ठीक है, अंकल आंट वगैरह लिखना है आपको। इंडियन आइडेंटिफिकेशन मार्क जो उसमें बताया उसी प्रकार कि जो शरीर में निशानी है उसके बारे में, ठीक है, स्कार मार्क ऑन एल्बो वगैरह जो भी है, कैटेगरी वगैरह जो आपका मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन यहाँ जैसे बताया यूनिवर्सिटी का पेपर उसी में आपको मिलेगा। तो यहाँ देखिएगा खास करके यहाँ लिखा हुआ है clearly JNVST question paper will be provided in this language only. तो जिस मीडियम आप सेलेक्ट करेंगे रीजनल लैंग्वेज में भी पेपर मिल सकता है। अगर आपने गुजराती, मराठी, तमिल, मलयालम या जो भी भाषा यहाँ सेलेक्ट किया उसी में आपको पेपर मिलेगा। डिसेबिलिटी वगैरह देखिएगा कि आप फोर्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए, less than forty percent will not be accepted. तो मानिए सरकार मानिए सर्टिफिकेट ये होने से होते हैं। परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी लिखना है आपको, रिलीजन, ठीक है, रिलीजन आधार नंबर बारह डिजिट का जो भी है, एनुअल इनकम जो मंथली इनकम है इंटू ट्वेल्व करने के बाद जो एनुअल इनकम आता है वो आपको लिखना है।
इसके बाद कम्युनिकेशन डिटेल, ये देखिएगा कम्युनिकेशन डिटेल आपके बारे में, आपके स्कूल के बारे में नहीं, ठीक है। Present postal address, that is only for official correspondence, however the district of class fifth studying is the criteria for registration, ठीक है। तो जो स्कूल जो पढ़ रहा है वो criteria होगा, आपका रहने का criteria नहीं होगा, ये क्लियरली यहाँ लिखा है। क्लास फिफ्थ जो पढ़ रहा है वो स्कूल जो है रेजिडेंट उसके लिए गया, ठीक है। लेकिन कम्युनिकेशन डिटेल्स किस लिए कि आपको संपर्क करेंगे, आपका बच्चा पास हो गया वगैरह तो सेलेक्ट हो गया, तो आपका इन्फॉर्मेशन कहाँ भेजा जाए, हाँ, तो उसका आपका एड्रेस जो है रेसिडेंशियल स्टेट, उसका डिस्ट्रिक्ट, टेलीफोन नंबर वगैरह वगैरह। तो इस प्रकार कम्युनिकेशन डिटेल पूरा हो जाने के बाद आपको प्रीवियस स्कूल डिटेल्स, ये जो मैंने बताया आपको सर्टिफिकेट में, सर्टिफिकेट में जो किया है वही चीज़ इसमें लगना है। तो एक खास जो बात आपको याद रखना है वो ये है कि इसको इस प्रकार भरना है, ठीक है। थर्ड स्टैंडर्ड के डिटेल्स हो गए यहाँ पूरा, फोर्थ स्टैंडर्ड के डिटेल्स हो गए यहाँ पूरा, और फिफ्थ स्टैंडर्ड के डिटेल्स हो गए यहाँ पूरा। So fill this column wise, इसको कॉलम वाइज भरिएगा हो सके तो, तो इससे गलती नहीं होगी। तो ये मैंने बता दिया आपको सर्टिफिकेट के टाइम, ठीक है। तो थर्ड स्टैंडर्ड जहाँ पढ़ा है वो स्कूल और उस स्कूल के बारे में ये पूरा इन्फॉर्मेशन, राइट। फोर्थ स्टैंडर्ड जहाँ पढ़ा है वो स्कूल और स्कूल के बारे में, उस स्कूल के बारे में। अगर सेम स्कूल है तो ये सब सेम रहेगा। लास्ट में यहाँ जो है year and month of passing, उसके बारे में मैंने बता चुका आपको, ठीक है। तो स्कूल लोकेशन कहाँ पे सेलेक्ट करना है, देखिए यहाँ मैंने उस टाइम बताया, यहाँ आपको थोड़ा सा फिल करके रखा हुआ है ईयर ताकि आपको ख्याल आए। तो जैसे ट्वेंटी है, यहाँ पे देखो बिल्कुल नहीं है क्योंकि अभी बच्चा पढ़ रहा है। ये month and year of joining यहाँ यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है, मंथ। लेकिन ये जो खाली होगा, सॉरी ये खाली रहेगा, ये तो फिल होगा। तो यहाँ से देखिएगा मैंने ये डाल दिया है आपके लिए। तो यहाँ मंथ अभी जैसे कि ये आपको आइडिया नहीं तो स्कूल जो रीओपन है वो मंथ भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आपके स्कूल जो मंथ ऑफ ज्वाइनिंग कब स्कूल किया। लेकिन बच्चा एक महीना लेट था, बाद में ज्वाइन किया तो अपना लिखना है। इसलिए ज़्यादातर अगर रेगुलर बच्चा है और स्कूल ज्वाइन होते, रीओपन होते ही वो ज्वाइन कर रहा है तो यहाँ स्कूल रीओपनिंग आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो जुलाई में स्कूल खुल रहा है तो यहाँ जुलाई में रहेगा सब में, जुलाई जुलाई। अगर वो एक महीना लीव था और बाद में ज्वाइन किया तो वहाँ लिखना है, तो मंथ लिखना है। अदरवाइज स्कूल रीओपनिंग का मंथ रहेगा यहाँ, मंथ ऑफ ज्वाइनिंग। और यहाँ जो एग्ज़ाम पास होने के बाद का मंथ रहने वाला है। अब फिफ्थ थर्ड स्टैंडर्ड जो है एटीन में ज्वाइन किया है जुलाई, तो यहाँ जुलाई सेलेक्ट करना है आपको। मार्च में पास आउट किया तो मार्च, ठीक है, नाइनटीन। ये देखिएगा नाइनटीन में जो पास आउट हुआ तो एडमिशन जो ज्वाइनिंग है, मंथ ऑफ ज्वाइनिंग नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ जुलाई होगा, यहाँ मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी, यहाँ वापस जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी में इसमें फिफ्थ में एडमिशन लिया और यहाँ भी करंट पढ़ रहा है बच्चा, ठीक है, तो पास आउट छोड़ देना है। यहाँ पे जो कि ऑप्शन ही नहीं होगा, लेकिन आप जो सर्टिफिकेट भर रहे हो उसमें छोड़ देना है। तो इसमें ज़्यादातर मिस्टेक करते हैं, इसलिए मैंने बता दिया आपको।
कि यहाँ थर्ड स्टैंडर्ड के बारे में लिखना है, तो जब ज्वाइन हुआ बच्चा स्कूल रीओपनिंग या ज्वाइन हुआ, अगर लेट हुआ तो यहाँ जब रिजल्ट मिल गया, पास आउट हुआ, वापस ज्वाइनिंग फोर्थ स्टैंडर्ड के joining, fourth standard pass out, fifth standard joining and fifth continuing, तो फिफ्थ कंटिन्यू इसलिए यहाँ छोड़ देना है पास आउट, बाकी सब फिल कर देना है। तो ये चीज़ जो उसमें होगा सर्टिफिकेट में, दैट इज़ इट। अच्छा, ये अपलोड की बात है। इसके बाद तो तीनों चीज़ जब हो जाएगा, personal details, communication details and previous school details, ये तीनों चीज़ आप बनने के बाद यहाँ देखिए अपलोड का आता है। तो इसलिए मैंने पहले ही बता दिया आपको कि ये चारों चीज़ आप सेव करके रखिएगा। और यहाँ देखिएगा सर्टिफिकेट जो है उसका साइज़ भी लिया हुआ है फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड, ठीक है। आपके जो फोटो साइज़ है उसका यहाँ पे है टेन टू हंड्रेड के बी, तो देखिए टेन से छोटा नहीं होना चाहिए साइज़, हंड्रेड से ऊपर नहीं होना चाहिए, वरना अपलोड होने में रिजेक्ट अपलोड ही नहीं होगा आपका, फॉर्म्स एक्सेप्ट होने में दिक्कत होगी और यहाँ अपलोड ही नहीं होगा। तो इसलिए आप साइज़ पहले से सेट कर दीजिए उसको, इसको पढ़ने के बाद नोट करके रखिए और साइज़ इतना होने के बाद ही इसके बीच में आना चाहिए, ठीक है, सर्टिफिकेट का भी। तो अगर एम बी वगैरह दिख रहा है तो उसको कोई भी ऐप अथवा जो फोटो व्यू वगैरह में जाके उसमें एडिट, उससे जाके आप देख सकते हैं कि रिसाइज फोटो वगैरह आता है, उसमें क्लिक करके आप उसको फिफ्टी परसेंट वगैरह कर दीजिए तो साइज़ छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो साइज़ होने के बाद इसको एक एक करके अपलोड कर दीजिए। पूरा अपलोड हो गया, ये भी हो गया, सब डिटेल फिल हो गया, एक बार देख लीजिए। तो यहाँ क्लिक कीजिए सबमिट एंड प्रीव्यू, इस पर क्लिक करने से आपको पूरा जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका एक प्रिंट आउट जैसे फॉर्म निकलेगा। इसमें ऑब्वियसली पेरेंट्स जो सिग्नेचर आपने अपलोड किया वो भी आ जाएगा, यहाँ जाएगा, यहाँ जो कैंडिडेट सिग्नेचर वगैरह वगैरह, ठीक है। तो एक बार अच्छी तरह देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि कुछ गलती की है आपने तो यहाँ क्लिक कीजिए एडिट और वापस करेक्ट कर दीजिए, ठीक है। जब फाइनल हो गया एडिट करने के बाद देख लीजिए, उसको भी इम्प्रूव कर दीजिए, सब एग्जैक्ट रेडी हो गया complete and you think everything is correct, सब सही है, तो इस पर टिक कर दीजिए और यहाँ फाइनल सबमिशन। लेकिन ये हो, नहीं होगा फाइनल सबमिशन जब तक आप यहाँ पे जो लिखा हुआ है उसको यहाँ एंटर नहीं करोगे, राइट। तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे कुछ डिजिट और कुछ अल्फ़ाबेट के मिक्सचर होंगे, तो उसके देखिएगा कैपिटल में तो कैपिटल, स्मॉल में तो स्मॉल, एग्जैक्टली ऐसे यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है। और ये जल्दी होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो रिफ्रेश करके वापस कर दीजिए। इस पे लिखने के बाद जब दोनों सेम हो गए आपको लग रहा है तो फाइनल सबमिशन क्लिक कीजिए। लेकिन वापस एक बार बता रहे हैं आपको, फॉर्म अच्छी तरह देख लीजिएगा, दो बार फॉर्म सबमिट नहीं होगा।
ठीक है। और अगर कुछ मिस्टेक है आपको तो एडिट में जाके ठीक कर दीजिए। सब चेक होने के बाद वापस प्रिंट प्रीव्यू देख लीजिए, ठीक है, ठीक है, नहीं मिस्टेक है, मिस्टेक है, ओके, एडिट वापस ठीक कर दीजिए। जब तक आपको श्योर नहीं है तब तक आप एडिट और इम्प्रूव कर सकते हैं। और जब पूरा हो गया तो यहाँ पे जो कैप्चा है उसको नोट कर दीजिए, यहाँ टिक मारिए और फाइनल सबमिशन। तो इस प्रकार आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। होप यू अंडरस्टूड, समझ आया शायद, नहीं आया तो आप मेरा व्हाट्सअप नंबर लिखा हुआ है इसमें, उसमें आप मैसेज भेज सकते हैं and any difficulty could be solve. जब पूरा क्लिक होगा फाइनल सबमिशन तो आपको इस प्रकार एक मैसेज आएगा। ये रजिस्ट्रेशन नंबर जो है इसको आप डायरी में नोट करके लिखिए, दिस वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपको हॉल टिकट वगैरह जब प्राप्त करना है तो इसमें ये लिखना पड़ेगा और हॉल टिकट डाउनलोड कर पाएंगे। So this registration number is very important, इसको आप भूल गए तो वी कांट हेल्प यू, ठीक है, नवोदय कांट हेल्प यू। तो इसलिए रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो आप अच्छी तरह नोट करके रखिए और वेबसाइट देखते रहिए W W dot navodaya dot gov dot in. जब हॉल टिकट का जब अपलोड सॉरी डाउनलोड होने का टाइम आएगा तो आप उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के ऑनलाइन हॉल टिकट भी डाउनलोड कर सकते हैं। Click here to print your registration form और एक बार क्लिक करके प्रिंट भी करके रखिएगा अपने पास, तो उसमें क्या रजिस्ट्रेशन नंबर ऊपर ही दिखाई देगा आपको और इससे आपको आसानी से हॉल टिकट डाउनलोड कर पाएंगे। So all the best for admission in Navodaya. Thank you.